नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का हमारे channel online and offline Gyan में। आप लोगों से रिक्वेस्ट है कि इस वीडियो को पूरा देखना अगर आपके मतलब की ये वीडियो है, क्योंकि इसमें जो है इन्फॉर्मेशन मैंने पूरी शेयर की है और ये जो नोटिस आप लोगों के सामने आ रहा है कि आपके एग्ज़ाम जो है पाँच फरवरी से होंगे, कितना सही है कितना गलत है, इस पर भी हम बातें करेंगे। तो हम जानते ही हैं अभी क्या ड्रामा चल रहा है डीजीटी का। डीजीटी की तरफ से कोई भी प्रॉपर इन्फॉर्मेशन नहीं आ रही है कि आप लोगों का एग्ज़ाम इस टाइम पर किया जाएगा। अगर वो इन्फॉर्मेशन दे भी रहे हैं तो वो ऑफिशियल साइट पे अपडेट नहीं कर रहे हैं। दूसरे वे से जो आईटीआई कॉलेज में आप लोगों के टीचर्स होते हैं, जो प्रिंसिपल्स होते हैं, उनके पास नोटिस जो है ये दे देते हैं, मतलब उनको जो है इन्फॉर्मेशन मिल जाती है। फिर हमारे पास किसी ना किसी तरीके से इन्फॉर्मेशन आती है और हम आप लोगों तक पहुंचा देते हैं, लेकिन ऑफिशियल साइट पे अपडेट नहीं है। अभी मॉर्निंग में भी मैंने एक दो टीचर से बात करी जो आईटीआई कॉलेज के हैं पहली, तो उनसे भी खबर मिली है, वो भी बोल रहे हैं कि पाँच फरवरी से हाँ जी शेड्यूल तो आया है, पॉसिबिलिटी पूरी है कि आप लोगों के एग्ज़ाम हो जाए। तो मुझे ये इन्फॉर्मेशन लगभग नाइन्टी परसेंट तो सही लगी रही है, मेरे अकॉर्डिंग सही लग रही है। और आप लोगों को पता है जो हमारा पूसा है, पूसा में मैक्सिमम जो, अ, मतलब डिसीजंस हैं वहीं से लेटर निकल के जारी होता है, क्योंकि दिल्ली का सबसे बड़ा जो है वो आईटीआई माना जाता है और मोस्टली जो बड़े-बड़े टीचर्स हैं, बड़े-बड़े आईटीआई को संभालने वाले अधिकारी हैं, वो यहाँ पर चीज़ों को जारी करते हैं। ये लेटर बीस को आया है, आज इक्कीस तारीख है, तो कल रात में आया था। कल रात को आपको वीडियो नहीं मिली, मेरे पास लेटर जो है मॉर्निंग में आया और मैंने फिर इसको वेरीफाई किया और आपके लिए थोड़ी सी लेट वीडियो बना रहा हूँ, क्योंकि बिना वेरीफाई के आप लोगों को वीडियो देता तो फिर वो गलत होता। तो यहाँ पर जो इन्फॉर्मेशन है पूरी आप लोगों के साथ क्लियर करूँगा। अ, सबसे पहले डीजीटी से रिक्वेस्ट है, प्लीज़ आईटीआई वाले बच्चों का जो भी शेड्यूल जारी कर रहे हो उसे अपनी ऑफिशियल साइट पे भी अपडेट कर दिया करो, ताकि बच्चों को विश्वास हो जाए कि हाँ जी एग्जाम होने की पॉसिबिलिटी इस डेट से है। तो यहाँ पर वीडियो में आगे बढ़ने से पहले ही बता दूँ, मैं ज़्यादा टाइम वेस्ट नहीं करूँगा। जो थ्योरी वाले बच्चे हैं और वर्कशॉप कैलकुलेशन वाले बच्चे हैं उनके एग्ज़ाम की अपडेट नहीं है। इनके एग्ज़ाम का अभी जो छोटी मोटी ट्रेड्स हैं उनके एग्ज़ाम्स हो रहे हैं, लेकिन जैसे कि फिटर हो गया, आपका इलेक्ट्रिशियन हो गया, या फिर आप लोगों का टर्नर हो गया, या फिर कोई अन्य ऐसी ट्रेड जो जैसे, अ, बड़े लेवल पे है, इनके एग्ज़ाम जो है अभी इन पर जो कोई भी विचार नहीं किया जा रहा है। तो इन पर विचार जब किया जाएगा इसकी जानकारी आप लोगों को दे दी जाएगी। ये जो इन्फॉर्मेशन है ये प्रैक्टिकल को लेकर है और जो ईडी के मार्क्स हैं, ईडी के जो पेपर हैं उनको लेकर है। तो आपसे आपको लग रहा है कि ये इन्फॉर्मेशन आपके मतलब की नहीं है तो वीडियो को यहीं स्किप कर देना, टाइम अपना वेस्ट मत करना। अब यहाँ पर मैं पढ़ देता हूँ इसको। In continuation to this office letter of event number dated fifth November two thousand twenty on the subject On the subject cited above it is informed that AITT under CTS exam semester system DST annual system, DST मतलब डुअल ईयर सिस्टम जो है, for the subject of practical and ED is propose to be held in February 2021। Further inform that this examination will be held for the trainees of state. अभी जो प्रैक्टिकल और ईडी के मार्क्स होंगे वो होंगे दिल्ली, छत्तीसगढ़, झारखंड, वेस्ट बंगाल, गुजरात। Also trainees who could not appear, और जो बच्चे प्रैक्टिकल और ईडी के मार्क्स जो तेईस नवंबर से स्टार्ट हुए थे पेपर दो बारह तक चले थे, उनका जो है अगर नहीं हो पाया था पेपर तो वो बच्चे जो है इसमें बैठ सकते हैं, क्योंकि कुछ बच्चों के ईडी और प्रैक्टिकल के मार्क्स छूटे भी थे और ये पर्टिकुलर स्टेट्स हैं जिनके यहाँ पर दे रखे हैं। तो ये आप लोगों के क्लियर हो गए होंगे। उसके बाद यहाँ पर जो है और भी इंफॉर्मेशन है जो ये बोल रहे हैं कि as per the schemes of CTS trainees who will participate in above said examination as follow. जो जो इसमें पार्टिसिपेट करेंगे वो तीन कैटेगरी दे रखी है। एनुअल सिस्टम जिसमें all trainees admitted in session 2018 और 2019 अगस्त वाले महीने में, 19 में एक साल वाला जो कोर्स है। उसके बाद semester and dual system trainees admitted till session August 2018। उसके बाद थर्ड वाला point dual system of trainee annual systems trainee admitted in session August 2019 one year course. ठीक है, ये चीज़ क्लियर होगी किन किन को पार्टिसिपेशन करना है। उसके बाद ज़्यादा टाइम वेस्ट ना करते हुए हम जो है नीचे बढ़ जाते हैं और आप लोगों के साथ प्रॉपर इन्फॉर्मेशन शेयर करते हैं। और ये काम की चीज़ नहीं है आपके। नीचे बढ़ते हैं, नीचे बढ़ते हैं, नीचे ये जो है आप लोगों के जो आईटीआई को संभालते हैं उनके लिए इन्फॉर्मेशन दे रखी है कि कब उनको जो है मार्क्स को अपलोड करना है, क्या आगे का उनको जो है प्रोसेस करना है उनके लिए। हॉल टिकट के जो पहली क्राइटेरिया होंगे वो प्रिंसिपल को दिए जाएंगे, ध्यान रखना जो आईटीआई के प्रिंसिपल होते हैं। और हॉल टिकट की जो डेट है वो आप देख सकते हैं एक दो दो हज़ार इक्कीस से चार दो दो हज़ार इक्कीस तक ये बोल रहे हैं। मैं आशा करता हूं कि जो टाइम टेबल दिया है ये पूरा का पूरा सत्य हो और बच्चों को किसी भी तरीके की प्रॉब्लम का सामना ना करना पड़े। अब जो मैंने आप लोगों को थ्योरी और वर्कशॉप कैलकुलेशन वाला पार्ट बताया, तेरह तारीख तक तो, तेरह फरवरी तक तो इन्हीं के एग्जाम चलेंगे। अब तेरह फरवरी में पाँच छः दिन का और गैप लगा लो, एंड तक जो है ये थ्योरी और जो आप लोगों के वर्कशॉप कैलकुलेशन की अपडेट है वो आप लोगों को देंगे। तो देखते हैं क्या इन्फॉर्मेशन आती है, उसकी जानकारी मैं आपको दे दूंगा। उसके बाद यहाँ पर एक और टेबल है जिसमें programme for the all India trade test of craftsman under craftsman training scheme for engineering and non engineering trade to be held in the month of February 2021 semester system. ठीक है, semester system examination dual system of trainee. उसके बाद जो है यहाँ पर आप इंफॉर्मेशन देख सकते हैं। तो ये इन्होंने डेट दे रखी है, कब है ये इन्होंने पीरियड मतलब डे दे रखा है, टाइम दे रखा है, और ये आप लोगों का इन्होंने सेमेस्टर दे रखा है, और ये आप लोगों के पेपर के टाइप दे रखे हैं, मतलब पेपर दे रखे हैं। उसके बाद इसी में इन्होंने डुअल सिस्टम भी ऐड कर दिया। तो डुअल सिस्टम में आप देख सकते हैं कि कौन-कौन से ईयर के हैं और कौन-कौन से इन्होंने जो है कैटेगरी को रखा हुआ है, वन ईयर को और टू ईयर को। उसके बाद लंच वंच का टाइम इन्होंने दे रखा है, तो इसे आप देख लेना। और उसके बाद हम नीचे बढ़ते हैं। नीचे जो है इन्होंने जो इन्फॉर्मेशन दे रखी है वो दे रखी है इन्होंने annual examination and dual system of trainees examination की। तो ये उन्नीस यहाँ से पढ़ते हैं। ये जो है programme for all India trade test under craftsman training scheme for engineering and non engineering trades to be held in the month of February 2021, annual system examination August 2018, August 2019, one year के कोर्स वालों के लिए एंड डुअल सिस्टम वालों के लिए। तो यहाँ पर हम देखते हैं और trainees admitted in session 2019 और वन ईयर कोर्स में और practical and ED engineering drawing examination उनका होने जा रहा है। तो ये डेट आप देख सकते हैं, डेट के बाद ये डे दे सकते हैं, ये टाइम दे रखा है और ये आप लोगों का ईयर दे रखा है और ये पेपर का टाइप दे रखा है। तो ये आप लोगों की क्लैरिटी आप लोगों को मिल गई। उसके बाद कुछ इन्होंने टेक्निकल हेल्प दे रखी है, जो अभी आपको कुछ नहीं करना है इस टेक्निकल हेल्प का, आप करेंगे तो कोई आपको रिस्पॉन्स मिलेगा नहीं वैसे। बाकी मेरी तरफ से जितनी इन्फॉर्मेशन आप लोग को शेयर करनी थी वो मैं कर चुका हूँ, लेकिन मैं डीजीटी से रिक्वेस्ट करूँगा कि इन बच्चों को परेशान ना किया जाए। इन बच्चों को आगे चल के जो है नौकरी करनी है, आपकी वजह से ही नौकरी के लिए रुके हुए हैं, क्योंकि आप लोग एग्ज़ाम नहीं करवा रहे हैं तो इन बच्चों का जो है आगे का काम नहीं हो पा रहा है। आप आप यकीन नहीं करोगे, कमेंट बॉक्स में मेरे पास ऐसे ऐसे कमेंट भी आए हैं, बच्चे ये बोल रहे हैं कि सर हम तो आईटीआई छोड़ देंगे, आईटीआई का एग्ज़ाम हमें नहीं देना, हमें तो नौकरी करनी है, एक साल हो गया, बहुत परेशानी हो गई। और यकीन नहीं करोगे कुछ बच्चे ऐसे भी हैं बोल रहे कि सर हमने तो आईटीआई छोड़ दिया, एग्ज़ाम जब होगा तब की तब हम देखेंगे, हम तो अपनी नौकरी पे जा रहे हैं और जो हमें आगे का काम करना है उस पर जो है हम फोकस कर रहे हैं। तो डीजीटी से रिक्वेस्ट है बच्चों के करियर के साथ इस तरीके से खिलवाड़ ना किया जाए। और जो आप लोग सोच रहे हैं एग्ज़ाम हमें इस टाइम पर करवाना है, प्लीज़ जल्दी से जल्दी एग्ज़ाम को करवाने की कोशिश की जाए, क्योंकि कोविड का ड्रामा बहुत हो गया, आपने देख ही लिया होगा जो रेलवे के एग्ज़ाम हो रहे हैं अभी रिसेंटली एनटीपीसी के या फिर अन्य जो एग्ज़ाम्स हो रहे हैं उनके एग्ज़ाम हो सकते हैं। तो ये नॉर्मल सा ये जो आपने ये आईटीआई निकाला, आईटीआई के जो पेपर होते हैं ये क्यों नहीं हो सकते? तो आप लोगों से रिक्वेस्ट है प्लीज़ जल्दी से जल्दी इनकी परीक्षा पे फोकस किया जाए। बाकी ये नोटिस मुझे पूरी ऐसा लग रहा है कि पूरा का पूरा सही है, क्योंकि मैंने वेरीफाई भी किया है कॉलेज से, जो आपके मतलब कॉलेज में टीचर्स होते हैं, तो इन्फॉर्मेशन मिल गई है। और वैसे भी आप में से जो कुछ बच्चे ऐसे हैं जो दिल्ली से हैं, उनके पास, आप लोगों के पास जो है एसएमएस आ गया होगा, जो इंजीनियरिंग ड्राइंग के पेपर होने वाले हैं दोबारा से या प्रैक्टिकल के पेपर होने वाले हैं वो पाँच फरवरी से, ठीक है। थ्योरी और वर्कशॉप कैलकुलेशन की कोई भी अपडेट नहीं है। मैं आशा करता हूँ कि जल्द से जल्द थ्योरी और वर्कशॉप कैलकुलेशन की अपडेट ये दे देंगे।
बाकी कोशिश तो यही है कि तेरह तारीख के बाद जो है ये आप लोगों को अपडेट दे, क्योंकि तेरह तारीख तक तो इनका यही ड्रामा चलेगा प्रैक्टिकल और इंजीनियरिंग का। जब तक ये ख़त्म नहीं होगा इसके बाद जो है आप लोगों का आगे का प्रोसेस स्टार्ट नहीं होगा। मैं तो आशा करता हूँ कि जल्दी से जल्दी आप लोग के एग्ज़ाम करवाए जाएँ और बच्चों को जो है आगे के काम पर भेजा जाए, क्योंकि अभी ना ही आप लोग बैक पेपर की कोई खबर दे रहे हो और ना ही आप लोग थ्योरी प्लस वर्कशॉप कैलकुलेशन की कोई खबर दे रहे हो। आप ऐसे एग्ज़ाम जिनके बेसिस पे जो है उनका सब कुछ अटका हुआ है, आगे का काम नहीं हो पा रहा, उसकी तो कोई अपडेट आ ही नहीं रही है आपसे। इतना छोटा विभाग है, इतना छोटा डिपार्टमेंट है, आईटीआई वाले बच्चों की संख्या ज़्यादा भी नहीं है, तब भी आप लोग जो है उनके एग्ज़ाम में इस तरीके की आनाकानी कर रहे हो। तो बाकी कुछ नहीं है, मैं नोटिस का लिंक आप लोगों को डिस्क्रिप्शन में दूंगा, डिस्क्रिप्शन में ही दे रखा है, वेबसाइट पे नहीं दिया है, तो डायरेक्टली आप जाके देख लेना। एक क्लिक करना खाली आपको, आपके लिए डाउनलोड हो जाएगा, गूगल ड्राइव में डाल के मैंने रखा हुआ है। बाकी धन्यवाद। किसी तरीके की समस्या है तो आप लोग कमेंट बॉक्स में मेंशन करो, चैनल को सब्सक्राइब कर लो, बेल आइकन दबा लो। एक लाख दस हज़ार one million ten thousand subscribers हो चुके हैं, आपने देख लिया होगा one point zero one million. और गोल्ड प्ले बटन का कम्युनिटी में मैंने पोस्ट डाल ही दिया है, दो तीन हफ्ते में वो भी डिलीवर हो जाएगा, उसकी भी जानकारी आप लोगों को मैं प्रोवाइड कर दूंगा। धन्यवाद।